हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित सप्ताह बाईस कक्षा तीन की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों कितने गुणा। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पहला है बच्चों पैटर्न को देखकर रिक्त स्थान भरें। आठ गुणा एक आठ, इसको हमने लिखा दस में से दो घटा के। आठ गुणा दो सोलह, इसे हमने लिखा बीस में से चार घटा के। आठ गुणा तीन चौबीस, तीस में से छः घटाया। आठ गुणा चार बत्तीस, इसे हम कैसे करेंगे बच्चों, चालीस में से आठ घटाएंगे। इसी तरह आठ में से पाँच, आठ गुणा पाँच चालीस, तो यहाँ पचास और यहाँ दस। तो देखिए बच्चों यहाँ दस की गिनती चल रही है, यहाँ दो की पहाड़ा चल रहा है। इसी तरह आठ को छः से करेंगे अड़तालीस, आठ को सात से करेंगे छप्पन, फिर चौंसठ, फिर बहत्तर और फिर अस्सी। यहाँ पाँच का पहाड़ा लिखते जाएंगे, पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ, और यहाँ दो का लिखते जाएंगे बारह चौदह सोलह अठारह और बीस। इस तरह से आपको ये पूरा करना है। अगला नौ को दो एक से गुणा किया नौ, जीरो में नौ जोड़ा नौ, नौ को दो से किया अठारह, एक में आठ जोड़ा नौ, नौ को तीन से किया सत्ताईस, दो को सात में जोड़ा नौ, नौ को चार से गुणा किया छत्तीस, तीन और छः नौ, नौ को पाँच से किया पैंतालीस, तो यहाँ जोड़ेंगे चार और पाँच, ठीक है नौ, नौ नौ हमें लाना है। नौ को छः से किया चौवन, तो यहाँ पे पाँच और चार जोड़ा नौ, नौ को सात से करा तिरसठ, छः और तीन जोड़ा नौ, नौ को आठ से किया बहत्तर, तो यहाँ सात और दो, नौ को नौ से किया इक्यासी, आठ और एक, नौ को दस से किया नब्बे, नौ और जीरो। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप सभी को इसे हल करना है। अगला है बच्चों निम्नलिखित के गुणन तथ्य लिखिए। छत्तीस नौ को नौ को चार से करा और छः को छः से किया तो आया छत्तीस। चौबीस का होगा, आठ को तीन से किया और बारह को दो से किया। सोलह के लिए चार को चार से किया, आठ को दो से किया। अठारह के लिए छः को तीन से किया और नौ को दो से किया। चालीस बीस को दो से किया और चार को दस से गुणा किया, तो हमारा ये उत्तर आया।
अगला है भाग क में दी गई विधि अनुसार भाग ख के को हल करें। तो देखिए बच्चों, छत्तीस गुणा दो। तो देखिए बच्चों, छत्तीस को हमने दो से गुणा किया तो छत्तीस को हमने यहाँ लिखा तीस प्लस छः और यहाँ दो का दो। अब देखिए बच्चों, इन दोनों को हमने यहाँ लिखा तीस गुणा दो और छः गुणा दो। तो तीस को छः से किया साठ और छः को दो से किया बारह। अब छः और बारह को जोड़ा तो कितना है? बहत्तर। अब देखिए बच्चों, सत्रह को छः से गुणा करेंगे तो यहाँ छः प्लस सात सत्रह और यहाँ आएगा छः। ठीक है, अब दस को छः से गुणा करेंगे और फिर सात को छः से गुणा करेंगे। दस को छः से किया साठ, सात को छः से किया बयालीस। अब दोनों को जोड़ा तो ये कितना हो गया? एक सौ दो। इक्यावन गुणा चार तो पचास में एक जोड़ा और यहाँ चार का चार। अब बच्चों यहाँ पचास को चार से गुणा करेंगे और एक को चार से गुणा करेंगे। पचास को चार से किया दो सौ, एक को चार से किया चार। दो सौ में चार जोड़ा तो ये हो गया दो सौ चार। ठीक है बच्चों, अगला है गुणन ग्रिड को पूरा करें। अब बच्चों ये ग्रिड हमें दिया गया है, इसे हमें पूरा करना है। अब देखिए बच्चों इसे हम पूरा कैसे करेंगे। एक को एक से गुणा किया एक, एक को दो से किया दो, एक को तीन से किया तीन। अब इस तरह से बच्चों हमें इन सभी को पूरा करना है। तो ये चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस, तीस, चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, चौबीस, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, चालीस, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, छः, बारह, अठारह, चौबीस, तीस, छत्तीस, बयालीस, अड़तालीस, चौवन, साठ, सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस, बयालीस, उनचास, उनचास, छप्पन, तिरसठ, सत्तर, आठ, सोलह, चौबीस, बत्तीस, चालीस, अड़तालीस, छप्पन, चौंसठ, बहत्तर, अस्सी, नौ, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस, चौवन, तिरसठ, बहत्तर, इक्यासी, नब्बे, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे और सौ। इस तरह से बच्चों आप सभी को गुणन ग्रिड को ऐसे पूरी करनी है। अगला है बच्चों जीवन कौशल तापमान की इकाई का ज्ञान। तापमान एक निश्चित पैमाने पर मापी जाने वाली गर्माहट और ठंडक की डिग्री है। तापमान को थर्मामीटर से मापा जाता है। सबसे आम पैमाना है सेल्सियस। सेल्सियस के रूप में चिन्हित होता है। इस तरह से आप देखेंगे तो आप समझ जाना कि इसका मतलब होता है सेल्सियस। फ़ारेनहाइट के रूप में ये होता है। तापमान को मापने के लिए उपयोग की जाने वाली दो इकाइयों के नाम बताइए। तो बच्चों कौन कौन सी है? अभी हम सभी ने पढ़ी सेल्सियस, ठीक है, और दूसरी है फ़ारेनहाइट, ठीक है बच्चों। अगला है निम्न कपड़ों के साथ जाने वाले थर्मामीटर का गोला लगाइए। बच्चों टोपा, टोपा ठंडा है या गरम? गरम। निक्कर, सॉरी, निक्कर हम गर्मियों में पहनते हैं, बूट सर्दियों में, चप्पल गर्मी में, इसमें गर्म जाएगा, और मफलर, मफलर ठंड में, ठीक है बच्चों। इस तरह से आप सभी को इसे हल करना है। अगला है बच्चों संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। हम अपने विचारों के वशीभूत हैं। अगर हम अपनी सोच नहीं बदल सकते तो हम कुछ भी नहीं बदल सकते। खाद्य रंग पीला, पीले रंग का खाद्य पदार्थ खाएं, उदाहरण के लिए केला, पीली दाल आदि। परिवार के साथ समय खेल, टिक टैक टो, चिड़िया उड़, अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलें। गतिविधि, पौधों को पानी देना, ये गतिविधि आप सभी को करनी है। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।